नमस्ते, वंदे मातरम। Revolution India चैनल पर आप सबका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। मौजूद हैं चौधरी रणवीर सिंह विश्वविद्यालय। वर्ष के अलग अलग कोने से अलग अलग प्रांतों से ऑफिशियल्स बतौर जजेस, कोचेज़ हमारे साथ मौजूद हैं। हम बात करते हैं और जानते हैं kabaddi क्या होता है, कैसे खेला जाता है, kabaddi का इतिहास क्या है, वर्तमान में क्या है और भविष्य क्या है। चलिए, हमारे साथ हमारे बहुत सीनियर कोच श्री राजबीर सिंह दलाल जी मौजूद हैं। जी, आपका Revolution India चैनल पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। जी।
Thank you sir.
जी।
मैं राजवीर सिंह, गांव रेवाड़ी खेड़ा, जिला झज्जर।
जी। जी। जी।
चौधरी रणबीर सिंह यूनिवर्सिटी के अंदर ऑफ सेटिंग करने के लिए हमारे को बुलाया गया है, इसलिए हम यहाँ पर आए हैं।
जी। जी। लोग जानना चाहते हैं कि kabaddi कैसे, कहाँ से शुरू हुई और अभी वर्तमान में क्या स्थिति और भविष्य किस प्रकार का रहेगा इस kabaddi के खिलाड़ियों का।
देखो देखो हमारे पूर्वज भी इस kabaddi को खेलते थे, पर लेकिन उससे पहले हमारे पूर्वज खेलते थे सर्कल स्टाइल kabaddi.
जी। जी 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 जी।
ये सर्कल स्टाइल kabaddi होती थी उन्नीस सौ चौंसठ के अंदर।
क्या?
तब हरियाणा पंजाब एक स्टेट होता था।
जी।
पटियाला के अंदर स्कूल नेशनल हुआ उन्नीस सौ तिरसठ के अंदर, उस समय नेशनल kabaddi आई थी।
जी। जी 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 जी।
इससे पहले सर्कल होती थी, हमारे गांव में हर देहात में सर्कल के ही प्लेयर होते थे, उसके बाद नेशनल आया है।
जी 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 जी। जी। अब वर्तमान में क्या चल रहा है kabaddi का?
अब वर्तमान में क्रिकेट के बाद kabaddi ही है सर जी।
जी जी जी।
हमारे गरीब आदमी के बच्चे बीस बीस लाख के, पच्चीस पच्चीस लाख के, एक एक करोड़ के, दो दो करोड़ के kabaddi के अंदर एक सीजन के अंदर बिक रहे हैं।
अच्छा, kabaddi में? जी जी। जी जी।
kabaddi बहुत ऊंचाइयों पर चली गई वर्ल्ड के अंदर।
जी जी। डॉक्टर साहब, आपका kabaddi कब से, कितने वर्ष से आप खेलते आए हैं, कितने वर्ष से बच्चों को कोचिंग दे रहे हैं और आपके बच्चों की, आपके सिखाए बच्चों की क्या क्या उपलब्धियां उसके बारे में आप बताइए प्लीज़।
मैंने kabaddi को खेलना सीखा था गांव देहात के अंदर ही सीखा था सन चौरासी से, और मैंने kabaddi सन दो हज़ार तक खेला हूँ मैं।
जी जी जी। जी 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 जी।
लेकिन गांव के अंदर लोकल kabaddi खेली है हम लोगों ने, लेकिन हमारे ग्राउंड से, हमारे गांव से ही वर्ल्ड कप खेला हमारा लड़का एक, हम junior national national championship, Asia Asian championship, राजवीर सिंह जो दिल्ली पुलिस के अंदर कार्यरत थे।
जी जी जी। जी। आ, क्या नाम, क्या क्या नाम है जो वर्ल्ड चैंपियनशिप खेले? जी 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 जी।
और एक जूनियर लड़का खेला जूनियर एशियाड संजय कुमार जो आर्मी के अंदर अब सर्विस पर कार्यरत हैं।
जी जी। क्या नाम? जी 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 जी।
और हमारे ग्राउंड से, मेरे गांव से अभी चार कोच हैं, एन I S kabaddi coach, बहुत ही अच्छी पोस्टों पर बैठे हैं, डिस्ट्रिक्ट कोच बैठे हैं, यूनिवर्सिटी के अंदर कोच हैं और रेड आर्मी के अंदर कोच हैं हमारे रणदीप सिंह।
जी जी जी। जी जी जी। जी। जी जी। जी जी। युवाओं को आप क्या संदेश देना चाहेंगे, जो बच्चे kabaddi में अपना करियर बनाना चाहते हैं उनके लिए क्या संदेश आपका?
kabaddi सबसे सस्ता खेल kabaddi है जी, जिसके अंदर किसी चीज़ की आवश्यकता ही नहीं पड़ती।
जी। जी जी जी।
kabaddi हमारा गरीब आदमी खेल ही kabaddi सकता है, नहीं तो हमारा बच्चा ना तो रोज़ हॉकी ला सकता, ना रोज़ चिड़ी बल्ला ला सकता, ना फुटबॉल ला सकता, न इतनी वो चीज़ मेंटेनेंस मिल सकती, न क्रिकेट का बल्ला ला सकता।
जी जी। जी जी जी।
हमारा बच्चा तो देहात का kabaddi ही खेल सकता है और सबसे अच्छा खेल और लोकप्रिय हो गया दुनिया के अंदर।
जी जी।
हम तो ये कोई चाह रहे हैं जी भगवान इसको एशियाड में तो है, ओलंपिक में भी वो करे शामिल।
जी जी। देखिए जो विशेषज्ञ हैं इस kabaddi विषय के, कोचेज़ हैं, उनकी वास्तव में सही डिमांड है कि kabaddi को भी ओलंपिक खेलों में मान्यता मिले, ताकि हमारे युवा पूरे भारतवर्ष के अलग अलग प्रांतों से खेलने आए हुए बच्चे, उनको एक प्लेटफॉर्म मिले और ओलंपिक पदक तालिका में अपना नाम दर्ज करा पाएँ।